नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं स्पोर्ट सार आपके साथ मैं हूँ अपूर मिने साथ मौझूद ने रोहिज जुगलान और जो मैच हुआ है सारेच वर्सेज आरसीबी का वो मैच आरसीबी जीच सकती थी लेकिन एक ऐसी बहुत बड़ी गलती हो गई जिसने पूरे मैच के किये कराये पर आरसीबी पर पानी फेड़ दिया और मैच हार गई वो था वो जो लमहा था वो था 17 ओवर में जब नवदीफ सैनी बॉलिंग कर रहे थे साम में थे केन विलियमसन लो फुल टॉस दी और बॉल हवा में गई ऐसा लग रहा था कि कैच हो जाएगा कैच हुआ भी लेकिन देवदद पर्डिकल से एक गलती यह हो गई कि वह कैच को उतनी तरीके से जज़ नहीं कर पाए कैच लेकर उन्होंने बाउंडी के तरफ रखेलने की कोशिश की लेकिन बहुत आगे गिर गई और वो जो आउट हो जाता उसके जगा पर सिंगल हो गया बच गई केन विलियमसन केन विलियमसन अगर उस जगा पर आउट हो जाते तो शायद मैच फिर आरसी भी पकड़ ले यह लेकर यंग है और अच्छे फिल्डर है और इसी चिसके प्रक्टिस करते है इसी लिए हम आज इतनी बाते उनको लेकर कर रहे हैं अगर कोई और होता हुआ तो मैं तो मैं उमीदी निंकरता कैच होता है ना अगर उनके अलावा कोई और खिलाडी होता हमने बहुत सारे अगर उन फिल्डर देखे हैं और उन फिल्डर मेंसे क्योंकि वह खिलाडी था तो उसने वह बनाने की एक कोशिश की लेकिन वह बना कर उसने जो गेन को थो इन किया उसमें जो मिस जज्जमेंट हुई वो निश्यत तोर पर उस कैच को पूरी तरह से खराब कर गया वरना पर आप कह सकते थे कि उन्होंने टीम के लिए रंस बचाये हैं और जो रंस बचाये थे वह बहुत प्रूशल थे लेकिन आप सही कह रहें कि अधर वहां पर विल्यमसन का लिकेट आजाता तो फिर मैच कहीं भी जा सकता था हाला कि मुझे लग रहा था कि तब तक मैच में स अरे चारेच काफी हद तक लीड बना चुकी थी लेकिन विल्यमसन का जाना बहुत जाता तो यह ख़वर थी यार कि मैच जीत सकते थी आर से लेकिन वह अगर कैच हो जाता तो बहुत पशुक्त है फिर आइस वीडियो को देख सेंगे लिए बहुत पशुक्त है झाल